Class tenth chapter name projection of a side of a triangle और इसकी Miscellaneous-Exercise-8 को हम सॉल्व करेंगे। इसका पहला क्वेश्चन है कि in a triangle A B C measure angle A is equal to 60 degree, prove that side BC square is equal to side AB square plus side AC square minus product of, uh, measure AB side into measure AC side. तो ये रिजल्ट हमने बेसिकली प्रूव करना है। तो इसके सॉल्यूशन को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं एक ट्रायंगल जो है आपके सामने स्क्रीन पे शेयर कर देता हूँ। चलें हम इसको इस साइड पे शेयर कर लेते हैं और इसको मैं लेबल भी कर लेता हूँ कि फॉर एग्जांपल ये इसका ए वर्टेक्स है, ये इसका बी वर्टेक्स है और ये इसका सी वर्टेक्स है और यहाँ पर जो है एंगल बन रहा है 60 डिग्री का। ठीक है जी, इस लिहाज से हमने देख लिया। अब जो इन्फॉर्मेशन गिवन है, जो प्रूव करनी है या जो कंस्ट्रक्शन है वो मैं आपसे स्क्रीन पे शेयर करता हूँ। तो हम यूँ कहेंगे कि इसमें जो गिवन है वो एक ट्रायंगल है, जिस तरह से उन्होंने कहा था in a triangle A B C in which measure angle A is 60 degree. अब जो इसमें हमने टू प्रूव लिखना है वो मैं आपसे स्क्रीन पे शेयर करता हूँ। और टू प्रूव में जो है ये जो रिजल्ट लिखा हुआ है इसी को मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ कि बी सी साइड स्क्वायर जो है वो इक्वल है A B side square plus A C side square minus measure A B side into measure A C side. ठीक है जी, अब कंस्ट्रक्शन हम इसमें क्या करेंगे वो मैं आपके सामने यहाँ पे शेयर करता हूँ। कंस्ट्रक्शन में हम ये करेंगे कि सी पॉइंट से एक परपेंडिकुलर जो है वो ए बी साइड के ऊपर ड्रॉ करेंगे इस तरीके से कि वो ए बी साइड के ऊपर आकर, अ, इस पॉइंट पे अगर आकर इंटरसेक्ट करता है यानी डी पॉइंट पे, तो यहाँ पे आके वो 90 डिग्री एंगल बनाए। ठीक है, तो इसी बात को मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ कि draw C D line segment, अ, इस तरीके से, ठीक है, which is perpendicular to A B side, A B side. ठीक है, ये सिंबल जो है परपेंडिकुलर का है। अब जो हमने इसमें प्रूफ करना है वो मैं स्क्रीन पे आपसे शेयर करता हूँ। प्रूफ में हम ये बात यूँ लिखेंगे कि, अ, चूँकि हमने देखा कि ये एंगल जो हमें गिवन है इस ट्राइंगल के अंदर वो है एक्यूट एंगल, तो इसके सामने जो साइड है बी सी साइड, ठीक है, इसका स्क्वायर किसके बराबर होगा? अगर मैं अप्लाई कर रहा हूँ प्रोजेक्शन थ्योरम, ठीक है, यहाँ पर अगर हम अप्लाई करें प्रोजेक्शन थ्योरम तो उसके अकॉर्डिंगली जो रिजल्ट आएगा उसको मैं यहाँ पे बेसिकली जो है वो आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। तो उस इको-, इस थ्योरम के अकॉर्डिंग हमने पढ़ा था कि एक्यूट एंगल के सामने जो साइड होगी उसका जो स्क्वायर होगा वो किसके बराबर होगा, वो बराबर होगा जो साइड्स कंटेन कर रही हैं एंगल को, ठीक है। यानी जैसे कि ए सी एक साइड है, इसका स्क्वायर आएगा प्लस जो एक साइड है एंगल ए को कंटेन कर रही है वो है ए बी साइड ट्राइंगल की, उसका स्क्वायर आएगा और माइनस टू टाइम्स जो है वो प्रोडक्ट आएगा एक साइड का। जैसे अगर फ़र्ज़ करें ए बी साइड है तो दूसरी साइड का जो प्रोजेक्शन है, यानी जो ए सी साइड का प्रोजेक्शन है ऑन ए बी साइड, वो बनता है ए डी। क्योंकि प्रोजेक्शन लेने के लिए जो ए सी का एंड पॉइंट है सी, इससे आप एक परपेंडिकुलर थ्रो करते हो ए बी के ऊपर, तो स्टार्ट आपका ए ही है और ए से डी जो ये डिस्टेंस होगा ये प्रोजेक्शन कराएगा ए सी का अपॉन ए बी, तो ये आ जाएगा ए डी, ये आप यहाँ पे लिख देंगे। तो इसी तरीके से ये हमारे पास रिजल्ट आता है। अब हम ये बात जानते हैं कि ये जो ट्राइंगल हमें ए डी सी ट्राइंगल नज़र आ रही है, ट्राइंगल ए डी सी, ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है और इसमें जो ए डी साइड है अगर इसको हम बेस रख लें, ठीक है, और 90 डिग्री के सामने जो साइड होती है ये हाइपोटेन्यूज साइड हो जाए, तो एंगल 60 के सामने जो ये साइड है सी डी, ये क्या कौन सी साइड हो जाएगी, परपेंडिकुलर साइड हो जाएगी। तो हम जानते हैं कि कॉज ऑफ, अगर हम 60 डिग्री के रेफरेंस से बात करें तो कॉज रेशियो होती है बेस ओवर हाइपोटेन्यूज की, ठीक है, बेस डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज की। तो हमारे पास जो बेस की वैल्यू है वो क्या है, अगर आप इस, इस सिचुएशन में देखें तो वो है ए डी, ठीक है, और जो इसमें हाइपोटेन्यूज की लेंथ है वो है ए सी। तो ए डी ओवर ए सी जो है ये रेशियो आ जाएगी। यहाँ से हम ए डी जो है अगर इसको सेपरेट करना चाहें तो ए सी को दूसरी तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे, ए सी मल्टीप्लाई हो जाएगा कॉज ऑफ 60 से, कॉस 60 डिग्री से, और इक्वल टू आ जाएगा किसके, ए डी के। अब ये बात हम जानते हैं कि कॉस 60 की जो वैल्यू है वो वन बाई टू होती है, यानी कैलकुलेटर जो है अगर मैं आपको स्क्रीन पे शेयर करूं तो इस पे आप देख सकते हैं कि ये कॉस फंक्शन है, ये डिग्री में हमने कन्वर्ट किया हुआ है कैलकुलेटर को पहले से, तो ये इसकी वैल्यू आ रही है 0.5। तो इस लिहाज से हम इसे 0.5 या वन ओवर टू लिख सकते हैं और ये आ जाएगा ए डी। तो ए डी जो है वो किसके इक्वल है, हाफ ऑफ ए सी के इक्वल है। क्लियर होगी ये बात। अब हम इस रिजल्ट को यूज़ कर लेते हैं इस इक्वेशन नंबर वन में, ठीक है, इसे पुट कर लेते हैं इन इक्वेशन नंबर वन। तो इक्वेशन नंबर वन जो है जिसमें कि लिखा हुआ है B C side square is equal to A C side square plus A B side square, A B, इसको मेयर ए बी भी आप लिख सकते हैं। आप अगर इस तरीके से इसके ऊपर सिंबल यूज़ करना चाह रहे हैं तो फिर आपको मेयर भी लिखना पड़ेगा, ठीक है। और minus two times of A B और ए डी जो है, ए डी की जगह आप क्या लिख रहे हैं, ए सी over two. A C को मैं ज़रा क्लियर करके लिख देता हूँ, A C divided by two. अब आप यहाँ से, अ, ये रिज़ल्ट यूँ समझ सकते हैं कि ये जो हमारे पास रिज़ल्ट आया था इसमें ये टू और ये टू आपस में क्या हो रहे हैं, कैंसिल हो रहे हैं, ठीक है। तो इसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म क्या बन रही है कि बी सी जो साइड है इसकी मेजरमेंट का जो स्क्वायर है वो किसके इक्वल है, measurement of A C side square और plus measurement of A B side square, ठीक है, और minus measurement of A B और into measurement of side A C. तो अगर आप देखें तो हमने यही रिजल्ट जो है वो प्रूव भी करना था। अगर आप टू प्रूव में देखें तो B C side square equal है A B side square plus A C side square minus measure A B dot measure A C, यानी प्रोडक्ट लेना था इसका मेजर ए सी के साथ। तो ये बिल्कुल ये रिजल्ट जो है यहाँ पे प्रूव हो गया। अब नेक्स्ट पार्ट जो है वो मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। सेकंड क्वेश्चन को हम, अ, सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है जी, इसमें एक ट्राइंगल गिवन है ए बी सी, जिसमें एंगल जो होगा ए वर्टेक्स पे वो 45 डिग्री का होगा। तो हमने ये रिजल्ट प्रूव करना है कि बी सी साइड स्क्वायर जो है इक्वल है A B side square plus A C side square minus under root two times measure A B into measure A C. बिल्कुल सेम वही रिजल्ट है, सिर्फ यहाँ पर अंडर रूट टू आ गया है। अब बाकी प्रूफ वैसे ही होगा जैसे हमने पिछला क्वेश्चन किया। ट्राइंगल की शेप मैंने बना दी है, ए बी सी ट्राइंगल है, इसमें ये एंगल 45 डिग्री है और इसके लिए जो हम कंस्ट्रक्शन करेंगे वो मैं आपसे इधर ही डिस्कस कर लेता हूँ कि हम सी वर्टेक्स से एक परपेंडिकुलर थ्रो करेंगे ए बी के ऊपर, जो यहाँ पे आकर डी पॉइंट के ऊपर आकर इस पे 90 का एंगल बनाएगा, और इसमें जो ए सी साइड होगी ये हाइपोटेन्यूज साइड होगी, और 45 डिग्री के सामने जो ये सी डी साइड है ये परपेंडिकुलर अगर हम ये राइट एंगल ट्राइंगल दे रहे हैं लिख रहे हैं, और ए डी साइड जो है वो बेस साइड होगी। तो इसके लिए भी जो, अ, गिवन है, टू प्रूफ है, कंस्ट्रक्शन है, वो मैं आपसे स्क्रीन पे, अ, क्विकली जो है वो शेयर कर लेता हूँ। यानी इसमें भी हम गिवन यही लिखेंगे कि ट्राइंगल ए बी सी है in which measure angle A is 45 degree, और इसके अलावा हमने जो रिजल्ट प्रूव करना है ये लिखा ही हुआ था कि B C side square equal A B side square plus A C side square minus under root two times measure A B into measure A C side. और इसमें जो कंस्ट्रक्शन है जैसे मैंने आपको बताया था सी से डी परपेंडिकुलर थ्रो करना जो कि ए बी पे परपेंडिकुलर होगा, और इसके बाद जो है इसमें जो हमने प्रूफ स्टार्ट किया तो इसमें जो फर्स्ट हम थ्योरम अप्लाई कर रहे हैं वो है प्रोजेक्शन थ्योरम, जिसकी स्टेटमेंट ये है कि अगर आप कोई भी एक्यूट एंगल सेलेक्ट करते हैं किसी राइट किसी भी ट्रायंगल का, तो इसके एक्यूट एंगल के सामने वाली जो साइड है यानी कि इसमें बी सी जो साइड है इसका स्क्वायर किसके बराबर होगा, जो एंगल ए कंटेन कर रही हैं साइड्स उसमें एक है A B, A B side और एक है ए सी साइड, उनके स्क्वायर के सम के और माइनस टू टाइम्स आपने प्रोडक्ट लेना होता है एक आर्म का, यानी कि एंगल ए का एक आर्म है ए बी, और दूसरे आर्म का आपने प्रोजेक्शन लेना होता है अपॉन द फर्स्ट आर्म। तो ए सी का जो प्रोजेक्शन है वो सी से डी जब हमने परपेंडिकुलर थ्रो किया था तो वो ए डी बना था। तो इस तरीके से हम यहाँ तक पहुँच गए हैं। अब हम देख रहे हैं कि ये जो ट्राइंगल है ए डी सी ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है, तो इसके ऊपर जो वर्किंग है वो मैं आपसे स्क्रीन पे शेयर करता हूँ।
जी तो हम ये बात करें कि ये जो ट्राइंगल ए डी सी है, ए डी सी, ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है। इस पे हम पाइथागोरस थ्योरम यूज़, इस पे हम पाइथागोरस थ्योरम भी लगा सकते हैं और इस पे हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज भी यूज़ कर सकते हैं। अगर हम कॉस 45 डिग्री की वैल्यू लेना चाहें तो हम जानते हैं किसके बराबर होती है, ये बराबर होती है, मतलब इसकी अपनी वैल्यू जो वन ओवर टू होती है और ये रेशियो होती है कॉस बेस ओवर हाइपोटेन्यूज की। तो अब यहाँ पे अगर आप देखें तो इसकी वैल्यू तो हम लिख लेते हैं वन ओवर अंडर रूट टू, जो कि हम कैलकुलेटर से भी वेरीफाई कर सकते हैं। और यहाँ से बेस जो है वो ए डी है साइड, और जो हाइपोटेन्यूज साइड है वो है ए सी। तो आप अगर फ़र्ज़ करें यहाँ पर ए डी की वैल्यू को सब्सटीट्यूट करना चाहते हैं इस इक्वेशन नंबर वन में, तो यहाँ से हम ए डी को सेपरेट कर सकते हैं, ए सी इधर आकर वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो A C divided by under root two जो है वो ए डी की वैल्यू हो जाएगी। इसे हम पुट कर लेते हैं इक्वेशन नंबर वन में। तो इक्वेशन नंबर वन ऊपर आपको नज़र आ रही है लिखी हुई, इसमें हम जब इसे दर्ज करेंगे तो चलें इस इक्वेशन को मैं यहाँ तक तो एज इट इज़ कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि इसमें कोई चेंज नहीं आएगी। हाँ, अब जो चेंज आनी थी वो ए डी की वैल्यू में आनी थी। ए डी की जो वैल्यू हम पुट कर रहे हैं वो A C over under root two है, ठीक है। अब आप इसे फर्दर देखें, अगर सिंप्लीफाई हम करें, यहाँ पे मैं इसका रफ वर्क शो कर देता हूँ कि ये टू है और डिवाइज़र में इसके अंडर रूट टू है। अगर आप टू को अंडर रूट टू से डिवाइड करते हैं तो देखिए लॉ ऑफ एक्सपोनेंट यूज़ करें, ऊपर टू की पावर वन है, नीचे टू की पावर वन ओवर टू है, ये ऊपर शिफ्ट होगी तो ये टू की पावर वन और ये टू की power minus one over two हो जाएगी, जिसे हम फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो टू की पावर वन में से वन बाई टू माइनस होगा। तो अगर इसका एलसीएम लिया जाए तो ये टू माइनस वन बनता है, यानी ये टू की पावर वन ओवर टू, या इसे आप अंडर रूट टू कह सकते हैं। तो इस तरीके से हमें पता चल रहा है कि ये जो इक्वेशन में यहाँ पर जो टू लिखा हुआ है और ये अंडर रूट टू जब डिवाइड होंगे तो ये अंडर रूट टू इसका आंसर आएगा। तो इसे मैं सिंप्लीफाई करके यहाँ पर शेयर कर देता हूँ। यानी यहाँ, यहाँ तक हम इक्वेशन एज इट इज़ लिखेंगे, माइनस टू जो है नहीं आएगा, अब अंडर रूट टू आएगा और उसके आगे ए बी और ए सी का प्रोडक्ट है, साइड ए बी और ए सी की जो लेंथ है उसका प्रोडक्ट है, तो वो हम एज इट इज़ लिख देंगे। तो ये वो रिजल्ट है जो कि हमने प्रूव करना था, तो यहाँ हम लास्ट में लिख सकते हैं कि हेंस प्रूव्ड। और अगर हम अपने टू प्रूव को भी देखें तो उसमें भी सेम यही रिजल्ट था जो हमने प्रूव करना था कि B C side square equal है B side square plus A C side square minus under root two time measure A B multiply by measure A C side. तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें triangle A B C given है, जैसे आप देख रहे हैं। इसमें कैलकुलेट करना है हमने बी सी लेंथ को, ठीक है, इसको हम एक्स कह देते हैं, इसको हमने कैलकुलेट करना है। जबकि ए बी की जो लेंथ है ए से बी तक जो है वो फाइव सेंटीमीटर बताई हुई है और ए से सी जो लेंथ है वो फोर सेंटीमीटर बताई हुई है और एंगल ए जो है वो सिक्सटी डिग्री का बताया हुआ है, यानी कि एक एक्यूट एंगल है। तो ये है जो डाटा है सारे का सारा, ये हमें गिवन है, ठीक है। ये हम अपने गिवन की जो इंफॉर्मेशन है यहाँ से लेके यहाँ तक ये सब कुछ उसमें लिख सकते हैं, ठीक है। इसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। अब हमने जो इसमें रिज़ल्ट फाइंड करना है, यानी जो टू फाइंड है इसमें या टू प्रूव है, वो हम यूँ कह सकते हैं कि वो है कि आपने मेजर जो बी सी लेंथ है वो कैलकुलेट करनी है, ठीक है। अब इसके लिए हम क्या वर्किंग कर सकते हैं, देखें इसके लिए हम इससे पहले जिसका थ्योरम हमने ड्रॉ किया था, हम इसमें कंस्ट्रक्शन यही करेंगे कि हम सी से डी एक परपेंडिकुलर थ्रो करेंगे इस तरीके से, जो कि ए बी को आकर डी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा और यहाँ पे एंगल बनाएगा 90 डिग्री। तो इस तरीके से ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगी, जिसमें ये जो साइड सी डी आपको नज़र आ रही है ये परपेंडिकुलर होगी, ये जो ए डी साइड आपको नज़र आ रही है ये बेस है, और ये एंगल के सामने 90 डिग्री के सामने जो साइड है इसे हम कहेंगे ये हाइपोटेन्यूज साइड है, ठीक है। अब यहाँ हम जो हम जो थ्योरम यूज़ करने जा रहे हैं वो अप्लाइंग करने जा रहे हैं प्रोजेक्शन थ्योरम, तो उसकी स्टेटमेंट मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। अब यहाँ पर हम ये बात भी जानते ही हैं कि जो हमने कंस्ट्रक्शन लिख दी है कि draw C D perpendicular to A B, और प्रूफ में हमने ये प्रॉपर्टी पढ़ रखी थी कि एक्यूट एंगल के सामने वाली साइड, यानी जैसे यहाँ पर बी सी साइड है, इसका स्क्वायर जो एंगल कंटेन कर रहे हैं साइड्स ए एंगल, वो ए बी साइड और ए सी साइड है, तो उनके स्क्वायर का सम और minus two times product of A B side and जो प्रोजेक्शन है ए सी साइड का ऑन ए बी वो बनता है ए डी, तो इसलिए ए डी के साथ उसका प्रोडक्ट आया। इसे हम कह देंगे इक्वेशन नंबर वन। अब देखें इन्फॉर्मेशन में आपको ए बी साइड भी गिवन है, ए सी की वैल्यू भी गिवन है, यानी ए बी, लेकिन आपको ए डी नहीं पता। इसका मतलब ए डी फाइंड करने के लिए हम जो ये राइट एंगल ट्राइंगल है इस पे कॉस फंक्शन जो है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो लेंगे और इसकी मदद से ए डी की वैल्यू जो है फाइंड आउट करेंगे। तो देखते हैं इसकी क्या वैल्यू आती है। तो इसमें जैसे मैंने आपको बताया कि ट्राइंगल है ए डी सी जो कि राइट एंगल ट्राइंगल है, इसमें हम कॉस ऑफ एंगल लेंगे 60 डिग्री जो इक्वल होगा बेस साइड जो कि है ए डी और हाइपोटेन्यूज साइड जो कि है ए सी, उसको लिखेंगे हम। अब कॉस 60 की वैल्यू होती है वन ओवर टू और ए डी यहाँ पर चलें इसको मैं पहले इक्वल का साइन लगाता हूँ, ए डी अननोन है और ए सी की वैल्यू नोन है हमें फोर सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर जब ये फोर सेंटीमीटर इधर आके वन से मल्टीप्लाई होगा तो फोर सेंटीमीटर डिवाइडेड बाई टू ये इक्वल टू ए डी की वैल्यू आ जाएगी। तो ए डी जो हमारे पास लेंथ आ रही है, मेजर ए डी अगर हम लिखना चाहें तो इस तरह से लिखेंगे, इसकी लेंथ आ जाएगी टू सेंटीमीटर। अब आप अगर देखें तो ये जो वैल्यू आ गई है हमारे पास टू सेंटीमीटर, इसे हम इक्वेशन नंबर वन में जो है वो दर्ज कर सकते हैं। तो इसकी वैल्यू पुट करते हैं और देखते हैं कि क्या आंसर आता है। यहाँ पर हम लिखेंगे बी सी साइड का स्क्वायर और इधर ए बी, ए बी कितना है जी फाइव सेंटीमीटर इसकी लेंथ बताई हुई थी, इसका स्क्वायर, ए सी की लेंथ कितनी बताई हुई थी फोर सेंटीमीटर, इसका square minus two times A B की लेंथ फाइव और ए सी ए डी की लेंथ हमने निकाल ली है वो टू आई है, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो ये ट्वेंटी फाइव आता है, फाइव का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और टू फाइव ज़ार टेन, टेन टू ज़ार ट्वेंटी आ जाता है। यानी अगर इन दोनों को अगर आप ऐड करते हैं तो ये बनता है 41 और इसमें से अगर आप 20 माइनस कर देते हैं, लेस कर देते हैं 20, तो ये आपके पास आंसर जो आता है मेजर बी सी साइड के स्क्वायर का, ठीक है, ये आता है 21। और अगर हमें चूँकि बी सी की लेंथ चाहिए तो हम स्क्वायर रूट लेंगे ऑन बोथ साइड, तो इससे नेक्स्ट जो है बी सी की जो लेंथ होगी, चूँकि एक पॉजिटिव वैल्यू आएगी, चूँकि लेंथ पॉजिटिव होती है हमेशा, तो ये स्क्वायर रूट ऑफ 21 जो है वो सेंटीमीटर आ जाएगी। यानी कि आप इसको अदर वर्ड्स जो हैं अप्रॉक्सीमेटली जो है वो कह सकते हैं कि ये 4.58 जो है सेंटीमीटर है। तो इस तरीके से जो मेजर बी सी की लेंथ है वो हम फाइंड आउट कर सकते हैं।